प्रश्न है पहला कि टोक्यो 2020 ओलंपिक हॉकी में भारत ने किस देश को हराकर कांस्य पदक जीता है? तो सही आंसर हो जाएगा जर्मनी। अगला है कि एफ I D E किस खेल का अंतर्राष्ट्रीय महासंघ है? एफ I D E यानी कि फेडरेशन इंटरनेशनल डेज इचेज के नाम से जाना जाता है, जिसे हम शतरंज भी कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसका मुख्यालय लुसाने में मिलेगा, ये भी याद रख लेंगे। डैश के मध्य की अवधि भारतीय इतिहास में दिल्ली सल्तनत के काल के रूप में मानी जाती है, यानी कि दिल्ली सल्तनत से संबंधित है, तो दिल्ली सल्तनत 1206 से 1526 ईस्वी तक। मिहिर भोज शासक था, पता होगा कि मिहिर भोज जो था प्रतिहार वंश का शासक था। 1978 में डैश वे संशोधन ने संपत्ति के अधिग्रहण, उस पर नियंत्रण और बेचने को मौलिक अधिकारों से हटा यानी कि विलोपन कर दिया। तो 1978 है तो आपको पता होना चाहिए 44वें संविधान संशोधन के तहत ये काम की गई है। अबुल फजल किस सूफी संत के पुत्र थे? तो अबुल फजल का जो संबंध है वो शेख मुबारक इनके पिता थे। सातवां प्रश्न है कि फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष हुई थी? तो फ्रांसीसी क्रांति जो है ये सत्रह सौ नवासी में हुआ था। आठवां है कि वंदे मातरम गीत किस पुस्तक से लिया गया है? लिया गया है तो इसका सही आंसर हो जाएगा Anand Math, option number B, Bankim Chandra Chatterjee ने लिखा। भूतापीय ऊर्जा का अधिकतम उपयोग कहाँ होता है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा आइसलैंड। आइसलैंड में भूतापीय ऊर्जा का अधिकतम उपयोग किया जाता है। दसवां प्रश्न है कि भारत द्वारा विकसित प्रथम वाणिज्यिक असैनिक वायुयान कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सारस। सारस जो है भारत द्वारा विकसित प्रथम वाणिज्यिक असैनिक वायुयान है। विश्व व्यापार संगठन जो अब गैट के नाम पर है का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो डब्ल्यू टी ओ जो है पहले गैट जी ए डबल टी के नाम से जाना जाता था और इसका मुख्यालय जेनेवा में है। और डब्ल्यू टी ओ की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में, जबकि गैट की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। आगे चलते हैं। अगला हमारा प्रश्न है बारहवां कि विधान परिषद की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु की सीमा क्या है? तो विधान परिषद की जब अगर बात करेगा तो हमारा सही आंसर हो जाएगा तीस वर्ष। विधान परिषद और राज्यसभा दोनों के लिए तीस वर्ष। पच्चीस वर्ष जो है हमारा किसके लिए? लोकसभा और विधानसभा के लिए। पैंतीस वर्ष आपका राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल के लिए। इक्कीस वर्ष जो है आपका ग्राम पंचायत और नगर पालिका के लिए होता है। आगे, बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान अमार सोनार बांग्ला किसने लिखा था? तो किसने लिखा है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा है। भारतीय वानिकी संस्थान भारत के किस शहर में स्थित है? वानिकी संस्थान, तो इसका सही आंसर हो जाएगा देहरादून। वन अनुसंधान का बात कर रहा है। पंद्रह नंबर है कि दीनदयाल रसोई योजना जिसके तहत केवल पाँच रुपये में भोजन उपलब्ध कराया जाएगा, छह अप्रैल 2017 को किस राज्य द्वारा आरंभ की गई है? करंट का प्रश्न मगर बहुत पुराना डाल दिया। मध्य प्रदेश में है दीनदयाल रसोई योजना।
जका जकारियास जॉनसन ने किसका आविष्कार किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सूक्ष्मदर्शी का, ऑप्शन नंबर सी। सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया है? जकारियास जॉनसन। सत्रह नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन से खेल में गेंद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है? नहीं किया जाएगा तो बैडमिंटन में गेंद का इस्तेमाल नहीं होता, बाकी फुटबॉल, क्रिकेट और टेनिस में होता है। अठारहवां प्रश्न है कि इकेबाना एक जापानी कला है जो कि इकेबाना, तो इकेबाना जो है फूलों को सजाने से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि डेविस कप की तरह महिलाओं का टूर्नामेंट कप कौन सा है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। याद रखेंगे कि डेविस कप के जैसा ही फेड कप जो है वो अंतर्राष्ट्रीय टेनिस फेडरेशन द्वारा आयोजित महिलाओं का टूर्नामेंट है। यानी कि डेविस कप का संबंध किससे है? तो टेनिस से है। किससे? टेनिस। आगे प्रश्न है, हाल ही में किसने अपनी आत्मकथा एन अनसुटेबल बॉय का लोकार्पण किया? तो ये इसका लेखक कौन है? करण जौहर। करण जौहर की पुस्तक है एन अनसुटेबल बॉय। निम्नलिखित में से कौन सा देश हिंद महासागर तटीय क्षेत्रीय सहयोग संघ का सदस्य नहीं है? ऑप्शन के अनुसार देखेंगे आई ओ आर ए का सदस्य नहीं है, श्रीलंका, मॉरिशस, सेशल्स और चीन। तो इसमें देखा जाए तो सही आंसर हो जाएगा चीन। अगर हम बात करें आई ओ आर ए का, तो हिंद महासागर से घिरे 21 तटवर्ती देशों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसमें चीन शामिल नहीं है, बाकी अन्य सभी देश आपका शामिल है। भारत भी इसमें शामिल है, इंडोनेशिया भी शामिल है, तो ये सब याद रखिएगा। बॉली स्मैश सर्विस शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ये सभी के सभी जो है आपको लॉन टेनिस से संबंधित रहेगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लॉन टेनिस। प्रश्न है कि जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में साक्षरता दर कितनी थी? तो बिहार में साक्षरता दर आपका हो जाएगा 79.1 2011 के अनुसार। एक मिनट रुकेंगे। बिहार में साक्षरता दर कितना है? नहीं, इसका ऑप्शन नंबर ए नहीं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आंसर, मिल सुधार कर लेंगे। इकसठ दशमलव आठ जो है बिहार में साक्षरता दर है 2011 के अनुसार, ठीक है, जिसमें कि अगर पुरुष बोलेगा तो इकहत्तर दशमलव दो जीरो और महिला बोलेगा तो इक्यावन दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, किताब में आंसर गलत दे दिया। आइए आगे देखते हैं। बिहार राज्य निर्वाचन आयोग बिहार पंचायत चुनाव में ईवीएम का कौन सा मॉडल इस्तेमाल करेगा? तो ये करंट बिहार का जब चुनाव होने वाला था उस समय का एम टू मॉडल एक करेगा, ठीक है। इसलिए कभी-कभी दोस्त बता दूं आपको कि कभी-कभी ऐसा होता है कि क्वेश्चन के अनुसार किताब में आंसर गलत दे देता है, तो जल्दी-जल्दी में कभी <coughs> कोई क्वेश्चन जो है नहीं पकड़ पाते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा, और वो आंसर हम जो गलत रहता है वो भी टिक कर देते हैं। तो आप लोग को अगर लगे कि ये आंसर गलत बताया गया है बाय मिस्टेक, तो आप ज़रूर उस क्वेश्चन नंबर के साथ वो आंसर भी टाइप कर दें कमेंट में, ताकि अन्य कोई भी लोग अगर पढ़ें तो उस चीज़ को सुधार कर लें, और मैसेज को मैं पिन कर दिया करूँगा, ठीक है।
और जहाँ पर समझ में आ जाता है तुरंत क्वेश्चन को देखते ही तो मैं तुरंत उसका रिप्लाई आपको सुधार करवा देता हूँ, ठीक है। फिर भी ध्यान रखेंगे, कभी-कभी इतने सारे प्रश्न पढ़ने में कुछ क्वेश्चन जल्दी-जल्दी में छूट जाते हैं। आइए देखते हैं पच्चीसवां है कि बिट्टू फिल्म को ऑस्कर के लिए नामांकित किया गया, इसका संबंध बिहार के किस जिला से? बिट्टू फिल्म, तो 25 का सही आंसर हो जाएगा ए, सारण से है। मिड डे मील हादसा जो हुआ था उससे से संबंधित बिट्टू फिल्म है, जो कि 16 जुलाई 2013 की तारीख को सारण जिला के में ये घटना हुई थी, जिसमें 23 बच्चों का मृत्यु हो गया था। 26 नंबर है कि बिहार में ग्रामीण क्षेत्रों के स्वच्छता में सुधार के लिए निम्न में से कौन सी महत्वपूर्ण योजना चलाई जा रही है? तो सही आंसर हो जाएगा लोहिया योजना। किसमें? ग्रामीण क्षेत्रों में स्वच्छता के लिए, ठीक है। और इसमें 60-40 का, यानी कि 60% केंद्र देता है, 40% बिहार सरकार का। प्रश्न है सत्ताईसवां कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की पुरुष साक्षरता दर कितनी? अभी ऊपर में बताए थे इकहत्तर दशमलव दो जीरो, और महिला बोलेगा तो इक्यावन दशमलव पाँच जीरो। अभी हाल ही में पैरालंपिक में ऊंची कूद में कांस्य पदक दिलाने वाले शरद कुमार का संबंध बिहार के किस जिले से है? शरद कुमार की अगर बात करें तो ये मुजफ्फरपुर से रहेंगे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और ये ब्रॉन्ज मेडल यानी कि कांस्य पदक जीते हैं। भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और डैश में प्रारंभ की गई थी, कहाँ पर? तो आंध्र प्रदेश में शुरू किया गया था। कब? एक के दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर में, और एक किया गया था कुछ दिन बाद राजस्थान आंध्र प्रदेश में, ठीक है। प्रश्न है कि विश्व अल्जाइमर दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो अल्जाइमर दिवस जो है प्रत्येक वर्ष इक्कीस सितंबर को मनाया जाता है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने घोषणा की है कि वह किस ग्रह के लिए वर्ष 2028 से 30 के बीच दो अभियान भेजेगा? तो 31 का सही आंसर हो जाएगा शुक्र ग्रह, option number A. Dhubri Phulbari पुल जो हाल ही में खबरों में था किस नदी पर बनाया जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब्रह्मपुत्रा नदी। डस्टलिक भारत और किस देश के बीच एक सैन्य अभ्यास है? तो डस्टलिक आपका सैन्य अभ्यास हो जाएगा उज्बेकिस्तान। स्मार्ट सिटी मिशन के तहत बिहार के कितने शहर को चुना गया है? तो 34 का सही आंसर हो जाएगा बी, ऑप्शन नंबर चार। स्मार्ट सिटी मिशन के तहत बिहार के चार शहर को चुना गया है। कौन कौन सा? तो पटना, भागलपुर, बिहार शरीफ और मुजफ्फरपुर। प्रश्न है हमारा पैंतीसवां कि बिहार का पहला जिला जहां सबसे पहले त्रिस्तरीय पंचायतों के परामर्शी समिति ने कार्य करना प्रारंभ किया, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, sorry thirty five का ए, शिवहर, है ना। बिहार का पहला जिला शिवहर बन गया है जहां पहले त्रिस्तरीय पंचायतों के परामर्शी समितियों ने कार्य करना प्रारंभ किया।
आगे चलते हैं। वीडियो पसंद आता है तो एक बार लाइक शेयर किया करें, आप लोग करते नहीं हैं इसलिए कभी-कभी सेट बनाने का मन नहीं करता, ठीक है। आप लोग उतना सपोर्ट करते हैं तो मोटिवेशन मिलता है और मोटिवेशन मिलने पे हम आपके साथ बने रहते हैं। आइए देखिए 36 नंबर है, कहता है कि हाल ही में बिहार के किस स्थान पर सड़क अनुसंधान केंद्र बनाने की घोषणा की गई है। सड़क अनुसंधान केंद्र तो ये मोकामा में बनेगा। हाल ही में जारी एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2021 के अनुसार बिहार में सड़क दुर्घटना में मृत्यु दर प्रति आबादी पर 1 लाख पर कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 6। बिहार में एसएजी योजना किस किन के लिए? एसएजी, एसएजी का मतलब होता है scheme of for adolescent girl, यानी कि किशोरी बालिकाओं के लिए, ऑप्शन नंबर डी। 39 है कि नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है 26 जून को, नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ। विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? तो गौरैया दिवस हम प्रत्येक वर्ष 20 मार्च को मनाते हैं। इकतालीसवां है कि वर्ष 2008 में बिहार की कौन सी नदी ने अपना मार्ग परिवर्तित किया एवं आपदा की स्थिति उत्पन्न की? ये 2008 का बात कर रहा है, ठीक है, तो सही आंसर हो जाएगा कोसी नदी। बिहार के किस प्रमंडल ने के अंतर्गत न्यूनतम जिले, प्रमंडल देखिए पटना प्रमंडल, प्रमंड पटना में आपका छः जिला, ठीक है। कोसी प्रमंडल की अगर बात करें तो कोसी प्रमंडल के तहत जो है आपको मिलेंगे कुल तीन जिला। दरभंगा प्रमंडल के अंतर्गत आपको मिल जाएंगे तीन जिला, जबकि भागलपुर प्रमंडल के अंतर्गत दो जिला मिलता है, भागलपुर और बांका सिर्फ दो जिला मिलता है, ठीक है। इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगर अधिकतम बोलेगा तो अधिकतम में छः होता है, पटना में होता है, फिर आपका एक, एक और होता है, दो ऐसे जिले, दो ऐसे प्रमंडल है जिसमें कि आपको छः छः, मतलब टोटल तीन, टोटल तीन ऐसे प्रमंडल है जहां पर छः छः जिले मिलेंगे। आपको बता देते हैं, वो याद रखिएगा। एक पटना, ठीक है, पटना, दूसरा आपका रहेगा छः जिला वाला, वो होता है तिरहुत, कौन सा? तिरहुत, और एक और होता है जो होता है मुंगेर, ठीक ना। पटना, तिरहुत और मुंगेर में कुल छः प्रमंडल होते हैं। बाकी भागलपुर में दो होते हैं, कोसी दरभंगा में तीन होते हैं और पूर्णिया में चार होते हैं। इतना याद रखिएगा। आइए प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन बिहार का दक्षिण पठार का भाग नहीं है? तो बिहार के दक्षिण पठार का भाग नहीं है तो उसमें सही आंसर हो जाएगा रोहतास। बाकी शेखपुरा, बांका और लखीसराय है।
प्रश्न है हमारा कि बिहार में गंगा किस नदी को छोड़कर उत्तर बिहार तथा दक्षिण बिहार के समस्त नदियों के अपार जल भंडार को बिहार की भूमि में ही यह अपने में समेट लेती है? तो सही आंसर हो जाएगा महानंदा, ऑप्शन नंबर बी। पैंतालीसवां है, इनमें से कौन सी फसल बिहार की प्रमुख फसल में नहीं आता है? नहीं आता है तो सही आंसर हो जाएगा गन्ना। बाकी चावल, गेहूं, मक्का बिहार का प्रमुख फसल है। बिहार में सर्वाधिक वनीय क्षेत्र वाला जिला कौन सा? सर्वाधिक वनीय क्षेत्र वाला जिला, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि भभुआ। देश में बिहार राज्य का वनाच्छादित क्षेत्र का जो प्रतिशत है वह है बिहार का देश के अंतर्गत एक दशमलव एक नौ प्रतिशत और राज्य के अंतर्गत जो है भौगोलिक क्षेत्रफल दस दशमलव जीरो छः प्रतिशत, ठीक है, जिसमें भभुआ जो है पैंतीस दशमलव पाँच नौ प्रतिशत सबसे अधिक और शेखपुरा जो है जीरो दशमलव एक छः, जीरो दशमलव एक छः सबसे कम। बिहार के प्रथम हरिजन मुख्यमंत्री कौन थे? तो सही आंसर हो जाएगा भोला प्रसाद शास्त्री। ये उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ बहत्तर तक तीन बार बिहार के मुख्यमंत्री चुने जा चुके हैं। इनमें से कौन से व्यक्ति बिहार विभूति के उपनाम से जाने जाते हैं? बिहार विभूति अनुग्रह नारायण सिंह को कहा जाता है। बज्जिका भाषा बिहार के किस क्षेत्र में बोली जाती है? तो बज्जिका आपको मिलेगा कहाँ पर? वैशाली के क्षेत्र, वैशाली, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, ये सभी में। अगला है पचासवां कि ग्रीन बजट पेश करने वाला बिहार कौन सा राज्य बना है ग्रीन बजट के लिए? तो ये पहला है, ठीक है, और ये 2020-21 में पेश किया गया था। अब साइंस के 25 प्रश्न मिलेंगे, है ना, बाकी 25 प्रश्न आपके मैथ और बाकी 50 प्रश्न, प्रश्न आपके रीजनिंग होते हैं। तो इक्यावनवा है कि जीका वायरस का वाहक कौन सा मच्छर है? तो जीका वायरस का जो है एडिस मच्छर। झिल्लीदार गर्दन यानी कि वेब्ड नेक किसका भी लक्षण है? तो वेब्ड नेक आपका हो जाएगा टर्नल टर्नर संलक्षण, ऑप्शन नंबर बी। मनुष्य के खून का पीएच होता है, मनुष्य के खून का पीएच कम क्षारीय होता है। निम्न में से कौन विद्युत खपत को बढ़ते क्रम में प्रदर्शित कर रहा है? ऑप्शन के अनुसार देखिएगा तो सही आंसर हो जाएगा सी, पंखा, फिर टेलीविजन, फिर विद्युत प्रेस, फिर इलेक्ट्रिक केतली, मतलब विद्युत खपत को बढ़ते क्रम में यानी कि इंक्रीज कर रहा है। दो समानांतर प्रतिरोध वाले सर्किट का कुल प्रतिरोध एक दशमलव चार जीरो तीन किलो ओम है। यदि एक प्रतिरोधक का मान दो दशमलव जीरो किलो ओम है तो दूसरे प्रतिरोध का मान होगा, तो पचपन का सही आंसर हो जाएगा चार दशमलव सात जीरो किलो ओम। प्रश्न है कि परमाणु बम का कार्यकारी सिद्धांत यूरेनियम का नाभिकीय विखंडन है और हाइड्रोजन बम का कार्यकारी सिद्धांत क्या है? यानी कि यहाँ पर दो प्रश्न है, एक तो आपको क्वेश्चन में मिल गया कि परमाणु बम जो है यूरेनियम का नाभिकीय विखंडन से काम करता है, जबकि पूछा हाइड्रोजन बम, तो हाइड्रोजन बम जो है ड्यूटेरियम का नाभिकीय संलयन होता है।
ब्लूटूथ तकनीक अनुमति देती है किसका? तो ब्लूटूथ में हम क्या करते हैं आपको पता होगा, उपकरणों के बीच वायरलेस संचारण होता है। 58 है कि जब इनो लवण को जल में डाला जाता है बुलबुले बनते हैं, जिसका कारण क्या है? तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता है। सीरा किसके उत्पादन के लिए अति उच्चतम माल है? तो सीरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अल्कोहल। साठ नंबर है कि बायोगैस में मुख्यतः होती है, बायोगैस में क्या होगा? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा option number C carbon dioxide एवं मीथेन। आगे आइए, अगला प्रश्न है हमारा 61 कि ट्राइग्लिसराइड क्या है? तो ट्राइग्लिसराइड जो होता है वह एक प्रकार का वसा होता है, ठीक है। सोडियम सल्फेट रासायनिक उर्वरक, सॉरी एक मिनट, 61, हाँ ट्राइग्लिसराइड वे ग्लिसराइड होते हैं जो तीन वसा अम्ल से एस्कृत, एस्टरीकृत किए जाते हैं। प्रश्न है कि निम्न में से कौन रासायनिक उर्वरक नहीं है? ऑप्शन के अनुसार देखेंगे तो सोडियम सल्फेट नहीं है, और सोडियम सल्फेट जो है एक समतल एजेंट है और इसका उपयोग कपड़ा रंगाई में किया जाता है सोडियम सल्फेट का। रासायनिक दृष्टि से सिंदूर क्या है? एक मिनट इसका और देख लीजिए कौन कौन उर्वरक है जो, तो यूरिया, सुपर फॉस्फेट और पोटेशियम नाइट्रेट ये सभी उर्वरक होते हैं। तिरसठ नंबर है कि रासायनिक दृष्टि से सिंदूर क्या है? तो सिंदूर मर्क्यूरिक सल्फाइड होता है, option number C H G S कहा जाता है। वृद्धावस्था एवं काल प्रभाव के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधा को क्या कहते हैं? तो इसको हम कहेंगे जेरेंटोलॉजी। अब यहाँ देखिए ओंकोलॉजी, तो ओंकोलॉजी कैंसर से संबंधित अध्ययन है। फिर एक ऑप्शन कहता है टेरेटोलॉजी, टेरेटोलॉजी शारीरिक विकास का अध्ययन है, और एक है ऑर्निथोलॉजी जो कि पक्षियों का अध्ययन है। 65 कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? नहीं है तो पैंसठ का जो ए है वो गलत है कि सभी इकाइनोडर्म सजीव प्रजनक होते हैं, ये गलत है। बाकी सही क्या है? तो गोलकृमि में कोई परिसंचरण तंत्र नहीं होते हैं। अस्थिल मछलियों में बताशय आमतौर से विद्यमान होता है। उपास्थि सम मछलियों में निषेचन आंतरिक होता है, ऑप्शन नंबर ए। सेब के फल में लाली का कारण क्या है? तो सेब के फल में लाली जो है ये इसका सही आंसर हो जाएगा anthocyanin, option number A. Myopia किस अंग का दोष है? मायोपिया जो है आपको पता होगा ये नेत्र से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी। पार्सेक मात्रक है किसका? पार्सेक जो मात्रक है वो है आपका दूरी का। एक पार्सेक बराबर क्या होता है? तो तीन दशमलव जीरो आठ गुना दस पर पावर सोलह मीटर। आगे निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं? ऑप्शन के अनुसार देखेंगे सदिश नहीं यानी कि वेक्टर नहीं, यानी कि आपको अदिश खोजना है। तो आयतन जो है एक तरह से अदिश है, बाकी विस्थापन वेग और बल सदिश है। बर्फ जमी झील के अंदर मछलियां जीवित रहती है क्योंकि क्योंकि झील की तली पर जल नहीं जम पाता। पीतल निम्न में की मिश्र धातु है? पीतल किसका मिश्र धातु है? तो तांबा और टीन का, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी पिताजी। बात रहे कि जल के लिए पीएच मान होता है, जल का पीएच मान लगभग सात होता है शुद्ध जल का।
जल में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर बना सोडा वाटर क्या होगा? तो सोडा वाटर अम्लीय प्रकृति का होता है, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर बनता है। चौहत्तर है कि पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होता है? तो हल्दी जो है हमें तना से प्राप्त होता है। आखिरी प्रश्न है, अफीम का मुख्य अवयव है। अफीम का मुख्य अवयव क्या होता है? तो मॉर्फिन होता है, ऑप्शन नंबर सी, है ना। और अफीम पोस्ते के अथवा के फल से प्राप्त लैटेक्स को ही सुखाकर बनाया जाता है।